जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Indian Navy भर्ती की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में। अगर आप भी Indian Navy में AGNIPATH Scheme के अंतर्गत जाना चाहते हैं तो इसकी कंप्लीट डिटेल्स को लेकर और इसकी फॉर्म अप्लाई डेट को लेकर जो है ऑफिशियली अपडेट आ चुका है। और आप सभी को बता दें, इस साल जो आपका भर्ती कंडक्ट कराया जाएगा वह एसएसआर और एएमआर पोस्ट पर जो है आपका होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में जानेंगे इसमें एज लिमिट क्या है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, इसकी फॉर्म अप्लाई कब से शुरू होगा, इसका लास्ट डेट क्या रहेगा और इसके अलावा इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा और रिटन एग्जाम का सिलेबस क्या है। तो अगर आप भी इस भर्ती में जाना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें भर्ती की कंप्लीट डिटेल्स की, तो आप सभी को बता दें इसमें जो आपका टोटल पोस्ट रहने वाला है इस साल जो आपका नेवी का भर्ती होगा इसमें 3000 जो है आपका टोटल पोस्ट देखने को मिलेगा। और आप सभी को बता दें इसमें मेल कैंडिडेट के लिए 2500 पोस्ट रहेगा और फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है 500 पोस्ट आपका रहने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आप सभी को बता दें इसमें एज लिमिट जो है मिनिमम आपका साढ़े सत्रह बरस होना चाहिए और मैक्सिमम जो है तेईस बरस है, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और आपका एज जो काउंट किया जाएगा एक अक्टूबर 2022 के अकॉर्डिंग, यानी कि एक अक्टूबर 2022 तक आपका मिनिमम साढ़े सत्रह और मैक्सिमम जो है तेईस बरस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये जो एज है एक अक्टूबर 2022 के अकॉर्डिंग आपका काउंट होने वाला है। अब यहाँ पे बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो आप सभी को बता दें अग्निवीर एसएसआर की जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वह ten plus two pass out होना चाहिए और मैथ और फिजिक्स जो है ट्वेल्थ में होना आवश्यक है। और साथ ही साथ आपके पास जो है केमिस्ट्री, बायो या कंप्यूटर साइंस जो है इनमें से कोई एक सब्जेक्ट जो है होना चाहिए, तभी जाकर आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि सिंपली आपको बताएं तो अगर आप ट्वेल्थ जो है मैथ एंड फिजिक्स सब्जेक्ट अगर आपका है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके बाद अग्निवीर जो एएमआर की वैकेंसी है, काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कि ट्वेल्थ जो है कॉमर्स या इसके अलावा आर्ट सब्जेक्ट से करते हैं, तो उनके लिए जो है एएमआर का वैकेंसी है। इसमें सिंपली जो है मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ पास है तो किसी भी बोर्ड से, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और इसकी जानकारी जो है Indian Navy के तरफ से दिया गया है। तो अगर आप सिंपली टेंथ पास है तो आपके लिए एएमआर वैकेंसी है, और अगर आप सभी मैथ एंड फिजिक्स अगर आपका ट्वेल्थ में है तो आप एसएसआर पोस्ट के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे बात करते हैं पीटी पीटी डिटेल्स की, यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में। तो मेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर का रेस होगा सात मिनट में। और यहाँ पे आप सभी को बता दें चेस्ट आपका सतहत्तर से बेरासी और वेट जो है हाइट एंड एज के अकॉर्डिंग मापा जाएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये सवाल होगा कि फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है रनिंग जो है यानी कि रेस कितना होगा, तो इसके बारे में अभी जानकारी नहीं दिया गया है इसके ऑफिशियली साइट पर। आने वाले समय में जब जानकारी मिलेगा फीमेल कैंडिडेट का तो आप सभी को बता देंगे। इसके बाद यहाँ पे हाइट की बात करें तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर।
और 20 उठक बैठक जो है मेल कैंडिडेट के लिए आपका होगा पीएचडी के अंतर्गत और 10 जो है आपका पुशअप होने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इसकी सिलेबस की। तो आप सभी को बता दें, अगर आप अग्निवीर एसएसआर के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपका जो सिलेबस है में English, science, math and general awareness से प्रश्न पूछे जाएंगे और 60 मिनट आपको समय दिया जाएगा और ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न होगा। Hindi या English आप अपने अकॉर्डिंग से जो भी लैंग्वेज में देना चाहते हैं दे सकते हैं। तो इसमें ये सभी सब्जेक्ट से जो है प्रश्न पूछे जाएंगे और 60 मिनट आपको समय मिलेगा। और यहाँ पे आप सभी को बता दें कि प्रत्येक सब्जेक्ट में जो है आपको पास करना आवश्यक है अगर आप सभी इसका रिटन एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं तो। ईएमआर की बात करें तो ईएमआर का सिलेबस में आपका science, math and general awareness रहेगा और इसमें जो है टेंथ लेवल के प्रश्न रहेंगे और 30 मिनट इसमें समय दिया जाएगा। तो अगर आपका English कमज़ोर है, अगर आप English पढ़ने में तेज़ नहीं है तो आप जो है एएमआर के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो है English प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं, केवल आपका साइंस, मैथ और जनरल अवेयरनेस से प्रश्न रहते हैं। तो अगर आपका English कमज़ोर है तो ये वैकेंसी आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा एएमआर का। इसके बाद दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो आपका नेक्स्ट यहाँ पे वैकेंसी है, आप यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि इसमें जो है आपका ट्रेनिंग कितने महीने का होगा, तो ये सिक्स मंथ का आपका होने वाला है और साढ़े तीन साल का जॉब इसमें भी रहेगा, कुल मिलाकर चार साल का जॉब होगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें, अगर आप Agniveer Vayu की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि Indian Air Force की अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक होने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का। आप सभी को बता दें यह एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें 25 सॉल्व प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिलेगा और 2450 प्लस जो है बहुविकल्पीय प्रश्न। और आप सभी को बता दें इस बुक को जो है Indian Air Force के एग्जाम में जिस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं उसी तरह से जो है सभी प्रश्न और उसका सॉल्यूशन एंड आंसर जो है आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन के तरफ से SCIENCE SUBJECT के लिए अलग से प्रैक्टिस सेट आता है, इसके अलावा OTHER THAN SCIENCE SUBJECT के लिए अलग से आता है और इसके अलावा science subject and other than science subject के लिए जो है अलग से प्रैक्टिस सेट आता है। तो इनमें से अगर आप सभी किसी भी सब्जेक्ट के अंतर्गत तैयारी कर रहे हैं तो आप इस प्रैक्टिस सेट को परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, या आप सभी अपने नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को परचेज कर सकते हैं। और सैलरी के बारे में आप सभी देख लीजिए, फर्स्ट ईयर में तीस हज़ार, सेकेंड ईयर में तैंतीस हज़ार, थर्ड ईयर में छत्तीस हज़ार पाँच सौ और फोर्थ ईयर में चालीस हज़ार आपका सैलरी मिलेगा। और आफ्टर रिटायरमेंट जो है आपको सेवानिधि पैकेज के अंतर्गत ग्यारह पॉइंट सेवन लाख जो है रुपया आपको दिया जाएगा। और इन हैंड जो आपका रियल में सैलरी है वो आपका ये मिलने वाला है, फर्स्ट ईयर में इतना, सेकेंड में इतना, थर्ड में इतना और फोर्थ में इतना। और आप ही के सैलरी से जो है तीस परसेंट कटता जाएगा और सेम अमाउंट जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तरफ से दिया जाएगा। और ये दोनों अमाउंट मिलाकर पाँच पाँच दस पॉइंट जीरो फोर लाख और कुछ इंटरेस्ट के साथ ग्यारह पॉइंट सेवन लाख जो है आपको रिटायरमेंट दिया जाएगा। तो इसमें भी चार साल के लिए ही आपका जॉब रहेगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले इसका सीबीटी एग्जाम होगा, उसके बाद आपका पीएफटी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल और फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि इस भर्ती के अंतर्गत जो आपका एप्लीकेशन फ़ी है वो कितना रहेगा। तो ढाई सौ रुपया जो है आपका एस सी एस टी और जनरल ओबीसी फीमेल सभी के लिए दो सौ पचास रुपया आपका रहने वाला है। इसमें आप सभी को बता दें कि इस भर्ती के अंतर्गत ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल दोनों फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके बाद अप्लाई मोड की बात करें तो ऑनलाइन मोड से जो है इसका फॉर्म आपको अप्लाई करना होगा। और इम्पोर्टेंट डेट की बात करें तो दोस्तों आप सभी यहाँ पर देख लीजिए, इसका जो ऑफिशियली आप सभी यहाँ पर देखेंगे ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है एक जुलाई 2022 से शुरू होगा। इसका डिटेल्ड जो नोटिफिकेशन है 9 जुलाई 2022 को जारी किया जाएगा। और इसका जो आपका फॉर्म है 15 से 30 जुलाई 2022 के बीच जो होगा, यानी कि 15 जुलाई से इसका फॉर्म आप सभी अप्लाई कर सकते हैं और 30 जुलाई 2022 इसका लास्ट डेट रहेगा। और जो इसका एग्जामिनेशन है एंड फिजिकल फिटनेस टेस्ट यानी कि पीएफटी वह मिड अक्टूबर तक जो है कंडक्ट करा लिया जाएगा। और जो इसका मेडिकल एंड ज्वाइनिंग जो है ये जो है 21 नवंबर 2022 तक कंप्लीट हो जाएगा। तो सिंपली आप सभी समझ सकते हैं कि 21 नवंबर 2022 तक इसका फाइनल सिलेक्शन हो जाने वाला है। इसकी फॉर्म आप सभी 15 जुलाई से अप्लाई कर सकते हैं और इसका फुल ऑफिशियली नोटिफिकेशन 9 जुलाई 2022 को आपको देखने को मिलेगा। तो आई होप आप सभी समझ गए होंगे। दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी का प्रोसेस जो है 21 नवंबर 2022 तक आपका समाप्त हो जाएगा। तो जैसे ही इसका फुल नोटिफिकेशन आता है और फॉर्म अप्लाई शुरू किया जाएगा, आप सभी को बताएंगे कि कैसे फॉर्म को फिल करना है। तो आई होप आप सभी समझ गए होंगे। इस वीडियो में मैंने आप सभी को इसके कंप्लीट डिटेल्स बता दिए हैं। कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर आप सभी इसका डिटेल्स पढ़ना चाहते हैं तो ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम पर विजिट करके आप सभी चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।